सचीन वादेर ना अर्टक करनेत आलेले आहे या संद्रवा कुमी इस अधर लाउंडरों का सभागुरात को नंपभागुराच अधर नहीं प्रकर नत्यंत गंभीर है जावे येचे काई पुरावे माजा जवाल आले तेवे में ते सभागुरात या करताच माणले कि समझा पुलीस मदले सुलोक अशाप्रकारे चर काम करना रसतील आले आशाप्रकारच गंभीर गुनयान मदे सभागी होना रसतील तर काईदागी सुवस्ता राहिल कशी आले मुलन हा सगा विशे मी सातत्तने मांडत होतो परंतु दुर्देवाने सरकारचा वतीन, किवा तेनना त्याटिकाणी पाठीशी गाललाचा स्काम, यह सातत त्याने होतों मैं अग्दी ते ओसामा भीन लादेन आहेत का वगरे आशा प्रकारे तेनना एक प्रकारे शेल्टर देनाचा काम कि मा कुटेतरी तेन्चीज वकीली करलाचा काम यह सातत त्याने सरकारचा वतीना होतों पर मलास वट्टा कि आता एनायेचीजी कारवाई जाली है त्यात अनेक पुरावे एनायेला मियालेले आहेत आनेक कशा प्रकारे हा संप्रलों गुना घडलाए पर माजमत असा है कि आतला एकस भाग बाहर आलेला है दूसरा भाग अत्यानत महत्वाचा है मन्सु खिरेन येंचीजी हत्या है आता तर ही गाडी तेडिकाणे ठेवलेचा जो गुना आहे त्या गुना चे संद्रबा तेनायेनी आज रिमाण मागित लेला है पर मन्सु खिरेन येंची जी हत्या है ती हत्या रिकेल अत्यानत महत्वाची आले त्याती प्रच्चन न मोटे धागे दोरे आले पुरावे हे मलास वट्टे की जकाई एजंसीजीजी तेनना त्याडिकाणी उपलब्द होता है आणि त्याते ही लवकरत्स कारवाई होई लाशी माजी अपेक्षा है पड़ एकुणाच बाज मत असा है कि केवल हे सचीन वजे येंचा पुर्त मर्य दित नाई है कोण-कोण येचा मदे आहे तकोणाचा तला पठिम भाए कोण-कोणी तेचा मदे काय-काय रोल प्ले केला है ये सगया गोश्टी यानि मेत्याने बाहरेणा अत्यांत आवोशक आहे मलास वट्टकी आता ही नुश्ती सुरुवात जाली है आणि सगयात महत्वाचा प्रश्ण या थारीखेल उपस्तित होतो कि सचिन वाजे हे माननीय उच्चे नायलिया चा आदेशा प्रमाणे निलंबित होते आणि जावेस मी मुख्य मंत्री होतो आणि माजेकड़े गुरुवा खातो होतो त्यावे अश्या प्रकार सा आगर शिवसेनेचिया नित्याननी धरला होता हैमिया गेणर योग गेणाओ ने तो हायकोड़ाचे अफमान होई मात्र हे सरकार आल्यान अंतर तैननी कोरोनाचे कारन डखोन कोरोना तामाला सथास्पेंडड अधिकारी हवे आक आसे कारन डखोन तैनना पुणा घेतल लो पर घेतला तरी, तेचा मदे सगयत महतवाचे का है, तर Crime Intelligence Unit है मुंबई पोलीसां सगयत महतवाचे यूनिट है, आणि या यूनिट सा प्रमुखा नेमी एक P.I. दर्जाचा वेक्ती यसो, येनना घेतला अंतर रातो रात P.I. दर्जाचा वेक्ती, हा ट्रांस्पर करना ताल आणि API दर्जाचे जे सचीन वाजे आहे यानना तेशा पुरुना चार्ज देडा ताला आणि त्यारं तर मुंबईतली कुठली ही तेडिकाडी केस असो ती प्रत्य केस ही मात्र तेंचेस कडे जाईल आशा प्रकार्चा एक तेडिकाडी काम सुरू जाला आणि मुण़न तेहंचा जे वार्त महत्व होता ते मुनदों Państwo फिकाडी केस असो प्रत्य आणि या विश्वास मुले तेनना यह लक्सora दाला कि आपन कही करू शकतू आणि आशा या एकली कही आही एकला शक्क्षा मुंबई पुलिसान वरती अव विश्वास दाखाउने ताले आसा कुन आरुप्ट दा केला असा? मुंबई पुलिसान वरती अविश्वास दाखाउने ताले आसा? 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 पुलिसान वरती अविश्वास दाखाउने ताले आसा? मुंबई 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 पुलिसान वरती अविश्वास दाखाउने ताले आसा? अटिलिया बाम केस में जिस प्रकार से चीजे बहार आई है और सचीर वाजे एपिया है इनको जिस प्रकार से अरेस्ट हुई है? मुझे ऐसा लगता है इससे सरकार के उपर एक सवालिया निशान पैदा हुआ है विशेश रूप से हम लगातार ये कह रहे थे कि ये बहुत गंभीर घटना है और सचीन वाजे के उपर कारवाई होनी चाहिए लेकिन उस समय मुख्यमंत्री जी और ग्रोह मंत्री जी केवल उनका बचाव कर रहे थे मानों उनके वकील हो इस प्रकार से उस संदर में बाते हो रही थी लेकिन अब जो चीज़े बहार आ रही है ये सारी चीज़े गंभीर है और मैं ऐसा मानता हूँ अब जो बहार आएगा तब धान में आएगा कि इसमें कौन-कौन लोग लिप्त है इसके पीछे की मंचा क्या है एक और सवाल मैं पूछना चाहता हूँ कि ये जो API वाज़े है ये करीब 16 सालों से सस्पेंड़ थे और उनको हाई कोर्ट ने सस्पेंड किया था और जब हो हाई कोर्ट ने सस्पेंड किया जिस समय मैं ग्रह मंत्री और मुख्यमंत्री था उस प्रकार से इनको नहीं लिया जा सकता लेकिन बावजूर उसके जैसे यह नहीं सरकार आई तो नहीं सरकार ने कोरूना का भाना देकर उनको वापिस लिया और केवल वापिस नहीं लिया तो जो जो क्राइम इंटलीजनस यूनिट है जो मुंबई पूलिस का सबसे महतपूर अंग है और जिस पर हमेशा पिया रहता है उसका प्रमुख तो रात और प्याय को हटा कर जो 16 साल से सब्देड है ऐसे एपीड को उसका प्रमुख बनाया गया है और सारी जितनी उसके बाद प्र यह बहुत ही घलत बात है और इसमें से हमारे सरकार की हमारे पोलीस की इमेज़ भी खराब होती है और इसमें सक्रेह अभी आधा Оैं क करते कि पुरा सस्लेकर आए